कुछ शोज होते हैं जिनको देखना शुरू हमने टाइम पास के लिए किया, बट जैसे जैसे एपिसोड्स आगे बढ़ते गए हम उनके साथ जुड़ते चले गए। और अब जब दी एंड आंखों के सामने है तो मन कर रहा है आंखें बंद कर लो और ये एंडिंग हमें कभी ना देखनी पड़े। समझने वाले समझ गए होंगे, बात यहाँ पे money heist की हो रही है जिसके फाइनल पांच एपिसोड्स रिलीज हो चुके हैं और इसके बाद नया सीजन वापस नहीं लौटने वाला। टोक्यो money heist की सबसे इंटरेस्टिंग कैरेक्टर वॉल्यूम वन में सबको सरप्राइज करते हुए अपनी कॉमेडी जैसी लाइफ को परमानेंट ट्रेजेडी में बदल के चली गई। अब सवाल जो पिछले टाइम अधूरा रह गया था, प्रोफेसर एंड टीम टोक्यो का बदला लेंगे या फिर अपने original plan bank of Spain का सोना लूटना उसको कंटिन्यू करेंगे, जवाब मिलेगा इन पांच एपिसोड्स में। इस बार शो लिखा गया है एकदम चेस के गेम की तरह, हाथ पैर वाली फिजिकल लड़ाई नहीं बल्कि माइंड गेम्स होने वाले हैं, दिमाग की ऐसी जाल जिस पर दुश्मन हार मानने को मजबूर हो जाए। लड़ाई एकदम आर पार की है, प्रोफेसर काफी कुछ खो चुके हैं लेकिन और भी बहुत कुछ खोने के लिए बाकी है, इसीलिए मिशन एकदम क्लियर है। अब और खून नहीं बहना चाहिए लेकिन सोना वो भी गायब होना चाहिए। एक तीर से दो शिकार कैसे होगा वो आप पता लगाना। प्लस बैकग्राउंड में अपने बर्लिन भैया वो पर्सनल टाइप की लड़ाई लड़ रहे हैं। एक तो इनकी जिंदगी के दिन बचे हैं दो चार, उस पर धोखा मिलने वाला है बेचारे को इन प्यार। लेकिन ये बर्लिन का पास्ट प्रोफेसर के प्रेजेंट से कनेक्टेड कैसे है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है और जब सीक्रेट कनेक्शन से पर्दा उठेगा तो आपके होश उड़ जाएंगे मेरे दोस्त। बर्लिन शो में ना होते हुए भी पूरे शो को कंट्रोल कर रहे हैं। इसको बोलते हैं आइकॉनिक कैरेक्टर, जिसको मारने के बाद शो मेकर्स को दोबारा जिंदा करना पड़ा। देखो शो इस बार काफी डार्क एंड इंटेंस है। उसका सबसे बड़ा रीजन एक खतरनाक सवाल जो एकदम सेंटर पे घूम रहा है, या तो सब बचेंगे या तो सब मरेंगे, कौन सा वाला ऑप्शन करेक्ट है उसका जवाब काफी टेढ़े मेढ़े रास्तों से होकर गुजरता है। एक्स फैक्टर है इमोशंस, क्योंकि money heist अब पर्सनल बन चुका है। एक एक कैरेक्टर अपना सा लगता है जिससे मिले कभी ना हो लेकिन जानते सब अच्छे से हैं। हमने पूरे पांच सीजन दिए हैं इन लोगों को, तो ऐसे ही थोड़ी फाइनल लड़ाई में अकेला छोड़ देंगे, इसीलिए हर एपिसोड के साथ एक कनेक्शन फील होता है। फिर अचानक कुछ ऐसे ट्विस्ट एंड टर्न आते हैं जिनके बारे में दूर दूर तक सोच भी नहीं सकता कोई। मतलब प्रोफेसर के साथ भी कोई चालाकी कर देगा, आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। लेकिन money heist का ये सीजन एकदम अनप्रिडिक्टेबल है, कब कहाँ से कौन निकल आए एंड गेम का मास्टरमाइंड बन जाए बिल्कुल आइडिया नहीं है। हर बार की तरह एपिसोड्स लंबे हैं, एक एक घंटे तक चलते हैं, लेकिन एक भी सेकंड बोरिंग या खिंचा हुआ फील नहीं होगा और उसका पूरा क्रेडिट जाता है म्यूजिक ट्रैक्स को। हर सिचुएशन को सूट करने वाला गाना बजा के ऑडियंस को पकड़ के रखा जाता है एकदम एंड मोमेंट तक। लैंग्वेज कभी इंग्लिश होगी तो कभी स्पेनिश, लेकिन बीट्स इतने मजेदार जिसको आप सिर्फ एंजॉय करना चाहते हो। लास्ट में बात डायरेक्शन की, क्या कमाल सीरीज बनाई है भाई। एक एक चीज बिल्कुल सोच समझकर कई सालों की प्लानिंग के बाद इस सीजन में फाइनली पूरा प्लॉट रिवील किया गया है। प्रोफेसर प्रोफेसर बने क्यों, बर्लिन का कैरेक्टर अंदर से इतना खाली लेकिन बाहर से इतना चालाक क्यों है, और बैंक ऑफ स्पेन में घुसकर चोरी करना सिर्फ एक हाइस्ट नहीं सपना है। हर एक चीज का आंसर पास्ट में छुपा है जिसको बड़ी चालाकी से प्रेजेंट के साथ जोड़कर money heist का फाइनल चैप्टर क्लोज किया गया है। एक सेटिस्फेक्शन वाला क्लाइमैक्स जिसकी जरूरत हर उस फैन को थी जो पूरे पांच सीजन से शो के साथ जुड़ा हुआ है। वहां बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया, पूरी डिटेल्स मिलेंगी, प्लस हैप्पी या सैड एंडिंग वो आप पता करो।
तो यार मेरी तरफ से money heist के फाइनल चैप्टर को मिलेंगे पांच में से चार स्टार्स। एक स्टार तो कमाल की राइटिंग प्लस जबरदस्त स्टोरी टेलिंग, तो दूसरा दिमाग का टेस्ट लेने वाले ट्विस्ट एंड टर्न्स जिनके लिए हम बिल्कुल भी तैयार नहीं थे, तीसरा एक फिक्शनल कहानी को रियल एंड पर्सनल बनाने वाली जबरदस्त परफॉर्मेंस, हर एक कैरेक्टर याद रहेगा लाइफ टाइम, और चौथा स्मार्ट डायरेक्शन जिसने लास्ट एपिसोड को हाइस्ट की शुरुआत से जोड़ दिया। ये चोर चोर बने ही क्यों, ये सवाल भी आंसर कर दिया गया। बात करूं नेगेटिव्स की तो हाफ स्टार कटेगा काफी इजीली प्रोफेसर वर्सेस कर्नल की लड़ाई खत्म करने के लिए, ये फेस ऑफ एकदम खतरनाक होना चाहिए था। और हाफ स्टार फाइनल सीजन को दो पार्ट्स में जबरदस्ती डिवाइड करने के चक्कर में शो का फ्लो थोड़ा सा डिस्टर्ब करने के लिए। सारे एपिसोड्स एक साथ आते तो money heist लेजेंड बन जाता। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.